हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हमारा लेक्चर नंबर 92 पर। यहाँ पर हम एक और कॉन्सेप्ट करने वाले हैं, इसको हमने डिले किया हुआ था लास्ट के तीन वीडियो से, जो कि ये detect cycle in a directed graph using BFS। ठीक है, तो यहाँ पर हम Cycle Detection करने वाले हैं Directed Graphs के अंदर। Directed Graph के अंदर Cycle Detection करेंगे यूजिंग BFS। ठीक है, अगर मैं थर्ड लास्ट लेक्चर की बात करूं तो वहां पर हमने Directed Graph के अंदर Cycle Detection पढ़ ली थी, बट DFS एल्गोरिथम का यूज करके अगर आपको थोड़ा सा मुझे याद दिलाना हो तो वहां पर हमने दो डेटा स्ट्रक्चर्स या दो एरेज या मैप्स का यूज किया था फॉर विजिटेड वाली फंक्शनैलिटी एंड DFS विजिटेड। याद आया कुछ? जहां पर हमने बोला था कि अगर कोई भी नोड जिसका विजिटेड ट्रू हो, जिसका DFS विजिटेड भी ट्रू हो, तो हम कहेंगे कि Directed Graph के अंदर साइकिल प्रेजेंट है। ऐसा कुछ कुछ आपको याद आ गया होगा। ठीक है, उसके बाद एक चीज और आपको याद होगी कि लास्ट लेक्चर में एक एल्गोरिथम पढ़ी थी, इसका नाम था कान्स एल्गोरिथम। ठीक है, अच्छे से लिखो। हमने बोला कि उसका नाम था, हमने बोला कि उसका नाम था कान्स एल्गोरिथम। इस प्रकार आपको याद होगा मैंने आपको कहा था कि कान्स एल्गोरिथम जो थी वो थोड़ी BFS बेस्ड थी, वहां पर हम क्यू का यूज कर रहे थे, सेम फ्लो जिस प्रकार BFS ट्रैवर्स करती है उसी प्रकार हम कर रहे थे। मैंने आपको कहा था कि जो टॉपोलॉजिकल सॉर्ट है जो हम इसके द्वारा निकाल रहे थे कान्स एल्गोरिथम का यूज करके, वो टॉपोलॉजिकल सॉर्ट आप सिर्फ डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ पर ही अप्लाई कर पाएंगे। डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ पर ही आप एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट निकाल सकते हैं। इतनी बात हमें याद आ रही है, बहुत बढ़िया। तो क्या मैं इसका उल्टा कह सकता हूँ? मतलब अगर मुझे ये पता है कि अगर डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ है और मैं टॉपोलॉजिकल सॉर्ट निकालता हूँ, अगर वैलिड निकल गया तो ठीक है, यानी वो एक डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ था तभी वैलिड निकल पाया। बट अगर वो एक साइक्लिक ग्राफ होता तो वो मुझे एक इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट देता। हाँ या ना, है ना? दोबारा समझते हैं मैंने क्या बोला, दोबारा समझते हैं हमने क्या कहा आपको। ठीक है, तो मैंने कहा अगर वो एक डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ होगा, जो भी गिवन ग्राफ हमको है, तो मैं उसका वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट निकाल पाऊंगा। बट अगर वो एक साइक्लिक ग्राफ होगा, बट अगर वो एक साइक्लिक ग्राफ होगा, जैसे इस केस में मुझे Directed Graph के अंदर साइकिल डिटेक्ट करनी है, अगर वो एक साइक्लिक ग्राफ होगा तो मेरे पास इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट आएगी, मैं एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट निकाल नहीं पाऊंगा। इन शॉर्ट मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि जो मैंने यहाँ पर कोड यूज किया हुआ था उसी को मैं रीयूज करके एक दो चेंजेस करके पूरा का पूरा Cycle Detection के लिए यूज कर सकता हूँ। सिंपल। तो अगर मुझे कोई बोले BFS का यूज करके Cycle Detection करो इन अ Directed Graph, तो बोलूंगा ठीक है।
मैं कान्स एल्गोरिथम को यूज़ कर लूँगा। अगर एक इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट आई तो इसका मतलब है कि साइकिल प्रेजेंट है इन शॉर्ट, ठीक है। तो इसको फटाफट कोड कर लेते हैं।
Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज ले सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, core subject O S D B M S वगैरह पढ़ लूँ मैं यार, डी एस ए कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
तो मैंने कहा कि बहुत आसान है, यहाँ पे जाके लास्ट लेक्चर मैंने किया हुआ था ऑलरेडी टॉपोलॉजिकल सॉर्ट, कान्स एल्गोरिथम मैंने लास्ट लेक्चर में इंप्लीमेंट की थी। कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ और इसको मैं अपने क्वेश्चन के अंदर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। मैंने बोला इसको मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक, फटाफट कॉपी करके लाता हूँ। मैंने उठाया यहाँ से यहाँ तक और कॉपी कर लिया और मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक है, पेस्ट कर दिया। बहुत बढ़िया। छोटे मोटे चेंजेस हैं, फटाफट कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे ई नाम का कोई वेरिएबल प्रेजेंट नहीं है, तो मैंने क्या किया, एजेस का साइज निकाल लिया। मैंने लिखा एजेस डॉट साइज, ऊपर से जो भी मैंने यूज किया हुआ उसको मुझे इंक्लूड भी करना पड़ेगा, इंक्लूड अनऑर्डर्ड मैप मैंने इंक्लूड कर लिया, हमारी लिस्ट को इंक्लूड कर लिया, क्यू को, ठीक है। आगे चलते हैं फटाफट। हमने बोला ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। हमने यहाँ पे वी का यूज़ किया, वी नाम की कोई चीज़ नहीं है, मतलब नंबर ऑफ नोड्स की बात ही हो रही है या वर्टेक्स की बात हो रही है। इसको एन कर दिया, बिल्कुल ठीक चलेगा अब ये, ये भी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर फिर वी का यूज़ किया, इसको ठीक करना पड़ेगा, एन कर दिया, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। एक छोटी सी गलती यहाँ पे, वो क्या कि इस क्वेश्चन के अंदर अगर आप नोट्स देखेंगे तो नोट्स आपकी वन से स्टार्ट होती है। अगर आप देखेंगे तो आपकी नोट्स जो हैं वो वन से स्टार्ट होती है, यहाँ से आप देख पा रहे हैं, ठीक है। और अगर लास्ट टॉपोलॉजिकल सॉर्ट में देखें तो वहाँ पे आपकी नोट्स जो है वो जीरो से स्टार्ट होती थी। तो यहाँ पे थोड़ा सा ट्वीक करना पड़ेगा, थोड़ा सा ट्वीक करना पड़ेगा कि मैंने बोला कि मैं यहाँ पर भी नोट्स को वन से मतलब जीरो से बना लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर इनशॉर्ट क्या किया, माइनस वन माइनस वन कर दिया, खत्म खत्म। अब मेरा पूरा लॉजिक रीयूज हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। या तो मतलब आप इन वन वाली को जीरो में कन्वर्ट कर लो माइनस वन करके, या फिर अगर आप चाहो तो इस लूप को वन से लेकर less than equal to N तक चला दो, इस प्रकार जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। फिर मैं आगे गया, मैंने बोला आंसर की तो कोई नीड ही नहीं है, मेरे को तो बस काउंट करना है। मैंने काउंट कर लिया जीरो, और यहाँ मैंने बोला कि मैं इंक्रीमेंट कर दूंगा काउंट, काउंट प्लस प्लस, और सिंपल चेक करना है। अगर ये एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट होती तो काउंट कितनी नोड का होता, टोटल एन नोड का होता जो कि इनपुट में है, है ना। एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट के अंदर कितनी नंबर ऑफ नोड प्रिंट होती है, जितनी ग्राफ के अंदर होती है, कितनी होती है ग्राफ के अंदर, एन होती है। तो मैंने बोला कि अगर इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट है तो मेरा काउंट जो है वो एन के इक्वल नहीं होगा, ठीक है। If count is equals to is equals to N, यानी कि एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट है। एक वैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट कहाँ अप्लाई होता है, डायरेक्टेड असाइक्लिक ग्राफ में, यानी कि साइकिल प्रेजेंट नहीं है, साइकिल प्रेजेंट नहीं है तो इसका मतलब return false, return false. Else, else मतलब काउंट एन के इक्वल नहीं है, यानी कि इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट है, इनवैलिड टॉपोलॉजिकल सॉर्ट है मतलब साइकिल प्रेजेंट है, यानी कि रिटर्न ट्रू। मैंने बोला रन करके देखो, क्या पता इंसान से कोई गलती हो जाए, छोटी मोटी सिंटैक्स वगैरह, स्पेलिंग वगैरह। तो यहाँ पर एक छोटी सी गलती है, ठीक है। इन्होंने बोला वेक्टर ऑफ पेयर है दोस्त, पेयर, तो मैंने बोला ठीक है, इसको यहाँ पे डॉट फर्स्ट करना पड़ेगा और इसको यहाँ पे डॉट सेकंड करना पड़ेगा। चलो अब रन कर दो, अब रन कर दो। हमने रन किया और चलो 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 सारे आंसर करेक्ट आ गए, हमने सबमिट कर दिया, हमने सबमिट कर दिया, हमने सबमिट कर दिया और हमारे करेक्ट आंसर आ चुका। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। बहुत ही छोटी सी प्यारी सी नन्ही मुन्नी सी वीडियो थी। लास्ट वीडियो के कॉन्सेप्ट को, लास्ट वीडियो में जो हमने कान्स एल्गोरिथम पढ़ी, जहां पर हमने BFS का यूज करके टॉपोलॉजिकल सॉर्ट को फाइंड आउट किया, उसी कोड को हमने रीयूज करके यहाँ पर चलाकर देख लिया और हमने सीख लिया कि BFS के द्वारा एक Directed Graph के अंदर साइकिल कैसे पता लगाई जा सकती है, राइट। भैया कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है? मैंने बोला जितनी लास्ट लेक्चर में थी उतनी ही है दोस्त, कुछ भी अलग नहीं है यहाँ पे। अगर मैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं तो हमने किया क्या है, ध्यान से देखो। एडजेसेंसी लिस्ट बनाई, फिर हमने ये इन डिग्री फाइंड आउट करी, कहते कितना टाइम लगेगा इसको, वही सेम जितना एडजेसेंसी लिस्ट में लगा उतना टाइम लगेगा, है ना। ये फिर ये ऑफ एन हो गया, ये फिर दोबारा आपके कितने नोड्स के लिए चल रहा है, आपके एन नोड्स के लिए चल रहा है। तो मैं कह सकता हूँ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सेम जो लास्ट लेक्चर की थी ऑफ एन प्लस ई हो गई। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी जैसे बात करूँ तो मुझे क्या दिखता है, मैंने तीन चीज़ें यूज़ करी यहाँ पे, एक तो मैंने क्यू यूज़ करी ऑफ एन, एक तो मैंने डिग्री यूज़ करी ऑफ एन, और मेरी ये एडजेसेंसी लिस्ट है। तो मैं कह सकता हूँ ये भी लीनियर है, ये भी ऑफ एन प्लस ई अंदर हो गया, ये भी लीनियर है, राइट। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया और मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ईजी पीजी था, तो अगर आपको समझ में आया तो आप नीचे लिख सकते हैं भैया ईजी पीजी। और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, टाटा।